जहाँ एक तरफ देश में चीनी उत्पादों को न खरीदने की मुहिम चल रही है, वहीं चीन ने अपना पाकिस्तान प्रेम दिखाते हुए भारत पर आरोप लगाए हैं। चीन की सरकारी मीडिया ने आज कहा कि भारत ने गोवा ब्रिक्स सम्मेलन का इस्तेमाल पाकिस्तान की छवि अलग-थलग कर उसे हाशिए पर डालने के लिए किया है। इस सम्मेलन में भारत ने खुद को एक पाक साफ देश के तौर पर पेश करते हुए एनएसजी की सदस्यता और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए अपनी दावेदारी मजबूत की है। सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स में छपे एक लेख में कहा गया है कि भारत-पाक तनाव की असहज पृष्ठभूमि को देखते हुए भारत द्वारा बिम्सटेक का समावेश अपने आप में कहीं अधिक भू-रणनीतिक निहितार्थ के लिए हुए हैं। अखबार ने कहा है कि भारत ने पाकिस्तान के अलावा सभी देशों को आमंत्रित करके पाकिस्तान को क्षेत्र में अलग-थलग बना दिया। वहीं दूसरी तरफ भारत में चीनी उत्पादों के बहिष्कार पर अखबार ने लिखा है कि भारतीय Social मीडिया पर चीन में बने सामान के बहिष्कार के लिए किया गया आह्वान भड़काऊ है, क्योंकि भारतीय उत्पाद चीन के उत्पादों के मुकाबले में टिक नहीं सकते। अखबार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मनपसंद परियोजना मेक इन INDIA को अव्यवहारिक करार देते हुए चीन की कंपनियों को भारत में निवेश नहीं करने को कहा है। अखबार ने चेताया है कि उस देश में निवेश आत्मघाती होगा जहां भ्रष्टाचार अधिक है और काम करने वाले मेहनती नहीं। ब्रिक्स सम्मेलन में भारत ने भले ही चीन को रिझाने की कोशिश की हो, पर ड्रैगन ने एक बार फिर पाकिस्तानी सुर आलापे हैं और अपनी कंपनियों को भारत में निवेश न करने की हिदायत दी है। देखते रहिए DB Live.